तो हेलो एंड गुटीवनिंग गाइस कैसे आप सभी लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो गाइस आज मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस व्लॉग में कोटाबाग की इन सडकों से तो गाइस मैं अभी आए हुआ था कोटाबाग किसी काम से बहुत जरूरी क सामता मेरा तो मैंने का क्यों ना व्लॉग स्टार्ट कर दिया जाए तो घर वाप जाते वक्त मैंने का चलिए व्लॉग स्टार्ट कर देते हैं तो गाइस अभी मैं हूँ कोटाबाग से कुछ किलोमेटर आगे यानि क्या आप कहा सकते हैं मेन सिटी जो कोटाबाग है उससे दो तिन किलोमेटर आगे मैं पहुँच चुका हूँ और गाइस मैं सबसे पहले आपको चेक कराना चाहूँगा व्यू तो यार आप व्यू देखो मेरे राइट हैंड पे हैं धेर सारे खेत और सामने से एक सुन्दर से बहार, हमारे उत्राखंड की पहार, ठेर सारे तो गाइस, कोटाबाग का जो ये एरिया है, यहाँ पर खेत पहार, सबी चीज़ आपको देखने को मिलेंगी और जित्ती भी जो ये सब रोड है गाइस, ये सारी समतल रोड है, यानि कि प्लेन रोड आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, बन्ला थोड़ा सा आपको सहर टाइप का फील आएगा और थोड़ा आपको पहाड जैसा फील आएगा, यानि कि कोटाबाग खुल मिला का आपको दो तरीके से काफी अच्छे अच्छे व्यूज दिखा दिये, यानि कि धे सारे खेट, समतल खेट और पढ़िया से पहाड तो गई चलते हैं थोड़ा सा आगे, अभी मैं यहाँ पर एक काफी अच्छी चीज आपको दिखाने वाला हूँ, जो कि काफी फेमस है और काफी माननेता है, तो यह चलते हैं आगे और फिर आपको दिखाते हैं कि वो चीज क्या है, तो गाइस मैं हूँ अभी कोड़ा बाग पे और मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा जो कि यहाँ पर काफी फेमस है और इसको बोला जाता है कि यह बहुत प्राचीन कालीन है और इसमें कितनी सचा ही है, इतना तो मुझे पता नहीं है, फिर भी मैं आपको चेक कराने चाहूंगा आप जस्ट मेरे सामने देख सकते हैं, यह आपको बड़ा सा पत्थर दिख रहा होगा तो गाइस यह चेक करिए, यह जो बड़ा सा पत्थर है इसके उपर जो छोड़ा पत्थर रखा गया है इसको भीम पत्थर बोला जाता है यहाँ पर काफी जो लोग है, सब लोग इसको मानते हैं कि भीम द्वारा यह पत्थर रखा गया था क्योंकि आज तक जो भी इस पत्थर के उपर चड़ा है अगर पहली बात तो चड़ना काफी मुस्किल होता है इसमें चड़ना ही पाता है कोई लेकिन अगर इनकेस कोई चड़ भी गिया तो वो जो उपर पत्थर आप देखना है छोटा सा तो गाईज ये वाला पत्थर जो है इसको कोई भी नहीं हिला पाता है ये इतना भारी है तो कहतें कि इसको भीम ने रखा था और यहाँ पर देख सकते गाईज ये बगल में जो है गधेरा बह रहा है और तुमारे भाई की स्कूटी जस्ट आगे खड़ी गी है तो मुझे लगा कि यार काफी इंटरस्टिंग चीज है और भीम पत्थर वैसे कई जगा पर पहले भी पहाड़ों के तरफ और पाई जाते है लेकिन कहा जाता है कि ये भी भीम द्वारा रखा गया था ये वाला पत्थर तो चेक करिए गाईज छोटा सा जो पत्थर आप देख रहे होंगे ये है भीम पत्थर जो की बहुत फेमस यहां का पत्थर है तो गाईज मेरा जो काम है वो हो चुका था और अब मैं जा रहा था हलदवानी के दर्फ तो मैंने सोचा क्यों रहा कोटा बाक से स्टार्ट करा जाए व्लॉग को और ये रही आपके भाई की स्कूटी आज है फ्रॉम यूके जीरो फोर तो गाईज कल पता नहीं किसने मेरे यूके जीरो फोर में से के जो है गाईज ये निकाल दिया है तो यार ऐसा मत करो यार मतलब भाई की स्कूटी है तोड़ी सी रिस्पेक्ट करो भाई की स्कूटी की भी यार तो गाईज अभी चलते है फिलाल मैं यहाँ पर हूँ और यहाँ से मुझे रस्ट टाइम लगेगा मिंमम एक घंटा जाने में क्युकि मुझे जादा स्पीड में नहीं जाना है तो अलके हलके चलेंगे जाने के बाद पहुँचेंगे मस्ओ तरीके सब हलदवानी तो चलते हैं कईज कुछ वीव आगे और है बहुत प्यारे प्यारे जंगल है तो मैं आप तो आगे चल के जंगल दिखाता हूं तो चलिए चलते हैं तो गाईज इस समय मैं पहुच चुका हूँ मूसा बंगर पे इस जगा का नाम है मूसा बंगर और यहां से गाईज स्टार्ड हुजाते हैं हलदवानी को जाते वक्त तो अब मैं जस्ट कुछी मीटर बाद जंगल के अंदर एंटर करने वाला हूँ यानि की मेन रूट से होते वे अगल बगल में जितने भी जंगल हैं यहां पर काफी खूफसूरत है गाईज और यह सारे रामनगर के जंगलों के साथ लगे हुए हैं तो लोकेशन जो है गाईज यह जब मैं यहां फर्स ताम आया था मुझे बहुत अच्छी लगीती तो चेक करिया अभी जो यह वाले पेड़ है गाईज इसने दोनों साइट से अपने आपस में ऐसे जॉइंट हो रखे ना कि ऐसा लगता है कि मानो दोनों तरफ से गेट ब आये होंगे तो आपको बहुत ऑसम लगने वाला है यह वाली जगा तो गाईज मेरा यहां थर्ट टाइम है आने का तो मैं पहली बार जब आया था मैंने यह वाली लोकेशन देखी थी का इस मुझे बहुत अच्छी लगी थी तो चेक करो गाई इसकी तीजवर्दस लोकेशन है पेड़ बिल्कुल रोड के किनार पे लगे हुए है और बिल्कुल एक तरीके से गेट जैसा लंबा रास्ता आपको देखने को मिल रहा होगा तो बहुत ही आसम लोकेशन है गाईज चेक कर सकते हैं आप मैं भी काफी हलक के और नेचर का इंजॉय करते हुए जा रहा हूं क्योंकि आप देख सकते हैं मेरी स्पीड जादा नहीं है थर्टी के संथिंग मेरी स्पीड चल लिए तो यहां चेक करो गाईज लिटरली यह लोकेशन मेरी इत्ती फेवरेट है रहा मैं आपको बता नहीं सकता कभी मेरे डीए सलार रहा आया तो मैं जरूर आओंगा यहां पर फोटोफ खीचने के लिए तो गाईज आप चेक कर यह लोकेशन बलकि मेरा मन तो कर रहा है कि यहां पर थोड़ देर रुकूं लेकिन क्या करें हलदवानी भी जाना बहुत जरूरी है तो चलते हैं हलदवानी की रहे हैं और आप देख सकते हैं का इस अगल बगल में प्यारे प्यारे जंगल और यह वाला जो रास्ता है गाईज यह जाता है हलदवानी को तो अभी तुम्हारा भाई थोड़ दिर बैठा और बगवान जिससे आसरवाद लिया तो आप चलते हैं गाईज आगे कुछ और प्रव्यूज रिखाएंगे आपको तो चलिए चलते हैं तो गाईज अभी तुम्हारा भाई पहुंच चुका है हलदवानी से सोरा किलोमेटर पहले ही तो यहां से गाईज अब काला डूंगी के सारे जंगल जो है खतम हो जाते हैं तो अब जस्त थोड़ा सा आगे जाके आएगा गाईज भागड़ा पुल तो भागड़ा पुल यहां से गाईज होगा भी 200 मीटर की दूरी पर और यह वाला टर्न जो है गाईज काफी खतरनाक भी है यहां पर खिशबार गाड़ी स्लिप हुजाती है या एक साइट को चली आती है तो कभी भी आप इस रोड पे इस मोड पे आए तो थोड़ा सा ओर स्पीटिंग ना करें और अभी जस्ट यहां पर से थोड़ा सा आगया आजाएगा गाईज भागड़ा पुल तो थोड़ी दिर भागड़ा पुल पे रुकेंगे और आपको चेक कराएंगे कि नदी आ रही है नहीं आ रही है और वैसे गाईज अब टाइम आ चुका है तो गाईज कुछ टाइम बाद इस भागड़ा नदी में धेर सारा पानी आ जाएगा जब बरसात सुरू हो जाएगी विलाल एक तरीके से बरसात सुरू हो चुकी है पहाड़ों में तो अच्छी बारिस होने लग गई है आज सुबा और हल तो गाईज अभी मैं पहुंच चुका हूं भागड़ा पूल के पास और आप देख सकते हैं मेरे पीछे यह जो नदी है भागड़ा नदी कही जाती है लेकिन इस समय जो यह नदी है इस समय बिलकुल सुखी हुई है तो अभी कुछी मंत बात जब यहां पर गाईज बरसा सुरू हो जाएगी पहाड़ों में तो यह नदी पूरी आप देख सकते हैं यहां पर तक पूरी भर के आएगी तो अभी तो इस समय जरासा भी यहां पानी नहीं है लेकिन बरसात के साइम पर आप जब देखेंगे गाईज यह नदी बहुत तगड़ी आती है तो मैं उस द पहुच चुका है घर पे और आज मेरी जो कुटाबा की राइट थी काईस काफी अच्छी रही मौसम तो इतना ओसम हो रहा था गाईस मैं आपको बता नहीं सकता उधर की साइट को भी बारिस का मौसम बनाता है और जंगलों के 20 से जब मैं गया तो गाईस लिटरली आपने वीडियो में तो देखाई होगा आपको आज की वीडियो पसंद आईए गाईस तो लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाईएगा और गाईस सब्सक्राइब जरूर करिएगा प्लीज अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बहुत इच्छी बात है और अगर आपने वीडियो लास्ट तक देख लिए तो सब्सक्राइब करके जरूर जाएगा गाईज ऐसे आपको नहीं ने कंटेंट मिलते रहेंगे तो आपको आज का लोग पसंद आया होगा पसंद आया मेरे चैनल को नए है तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब दीजिए तो मिलते हैं आप से ने व्लोग में तब तक के लिए बाइ टेक केर और बेपी बीड़ाइट